Hare Krishna. सो आज जो टॉपिक हम लेने वाले हैं वो ये है that why do we struggle while chanting Hare Krishna. जीवन में वैसे ही इतने struggle हैं और सारे स्ट्रगल्स को ख़त्म करने के लिए है भगवान का नाम, लेकिन हम कलयुग वाले इतने ज़्यादा ज़बरदस्त बैच हैं, बोले तो इतने नालायक बैच हैं कि जिस चीज़ से सारे struggle ख़त्म होने ना, उसको भी करने में बहुत struggle है। ओहो, that means struggle in removing struggles, we struggle in chanting Hare Krishna. तो क्या कारण है कि हम लोग ये सबसे आसान विधि भगवान का नाम लेना, भला इसमें हम struggle क्यों करते हैं? सो नंबर वन कारण है, या तो हमें इसके संस्कार ही नहीं है, या फिर ऐसे ऐसे संस्कार हैं जो कि हमें रोकते हैं इसको ध्यानपूर्वक करने में। होता क्या ना, जिस चीज के संस्कार आपके चित्त में होते हैं वो चीज आप बड़ी स्पॉन्टेनियसली, बड़े नेचुरली आप कर लेते हैं। जैसे कुछ लोगों के संस्कार होते हैं पढ़ने के, so they naturally get into studies. जैसे हमारे अंदर संस्कार हैं to get attracted to opposite gender, naturally होता है स्पॉन्टेनियसली, उसके लिए कोई एजुकेशन की आवश्यकता नहीं है, संस्कार है ना। सो, जिस चीज के संस्कार होते हैं वो चीज हम ज्यादा स्पॉन्टेनियसली कर पाते हैं, क्योंकि ये करने की अभी हमारे अंदर संस्कार नहीं है, यानी पिछले जन्मों में हमने अभी कभी chanting की ही नहीं, तो क्योंकि कभी chanting की ही नहीं है तो इसीलिए अभी नए नए संस्कार बनने शुरू हुए हैं, सो we struggle. लेकिन हम जब chanting करेंगे, करते करते इसके संस्कार बनेंगे। But yes, one of the primary reason that why we are not able to chant कि हमारी कोई हिस्ट्री रही ही नहीं है, या फिर कुछ ऐसे संस्कार भी हैं जो कि हमें भोग विलास की ओर ज्यादा लेकर के जाते हैं और योग की ओर कम लेकर जाते हैं, बल्कि वो बाधा देते हैं। सो नंबर वन कारण है कि या तो हमारे अंदर संस्कार है ही नहीं chanting करने के, या फिर ऐसे संस्कार हैं जो कि हमें रोकते हैं chanting करने से। सेकंड कारण है रॉन्ग एसोसिएशन। अगर आपकी संगति खराब होती है, सो संगति क्या करती है, बल्कि आपको डिस्करेज करती है, किन चक्करों पड़े यार तुम, अरे कुछ नहीं होता chanting Hare Krishna से भैया, अरे कहीं पहाड़ों में जाओ यार, और क्या कहीं वहां कहीं गुफाओं में ध्यान लगाओ, क्या कर रहे हो यार Hare Krishna वगैरह। सो ऐसी कंटेमिनेटिंग एसोसिएशन बड़ी डिस्करेजिंग होती है हमारे लिए, या फिर ऐसी एसोसिएशन जो कि हमें बहुत डिस्टर्ब कर देती है, यानी कि हमारी चेतना में बहुत ज्यादा हलचल मचा देती है, उस हलचल के साथ हम chanting नहीं कर पाते। ये हलचल ऑफिस से भी आ सकती है, ये हलचल घर से भी आ सकती है, ये हलचल पड़ोस से भी आ सकती है, ये हलचल कहीं से भी आ सकती है। नंबर तीन कारण है wrong time. That means best time to chant Hare Krishna are the morning hours. सुबह सुबह हमको भगवान का नाम लेना चाहिए। हालांकि भगवान का नाम लेने में कोई टाइम रेगुलेशंस नहीं है, आप कभी भी भगवान का नाम ले सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम, देर रात, एनी टाइम एनी प्लेस। हालांकि भगवान का नाम लेने में कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको ध्यान से जपा करना है तो इससे एनवायरनमेंट और टाइम अगर सत्वगुणी होता है तो फिर आपको ध्यान से जप करने में आसानी होती है। सो अगर आप सुबह आराम से उठते हैं, आ, आ, उसके बाद फिर सुबह उठ के ड्राई क्लीन होकर के चले जाते हैं अपने काम पर, फिर शाम को आके रगड़ा मार chanting करते आ रहे हैं, सो ये भी कारण होता है कि टाइम का चुना है। सो सुबह का टाइम इज द बेस्ट. सतोगुण होता है, मन भी क्लियर होता है और इसलिए उस वक्त आप chanting कर सकते हैं ध्यान से। सो इसलिए रॉन्ग टाइम में chanting करेंगे तो आपको ज्यादा struggle होगा, यानी दोपहर में और शाम के समय struggle ज्यादा होता है। चौथा कारण है रॉन्ग पोस्चर। जैसे कि मैं देखा कई बार लोग बहुत आराम से बैठ करके रिलैक्स होकर chanting करते हैं, भाई नाम तो कैसे भी ले सकते हैं ना, तो रिलैक्स होते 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 आ! चले गए जी, हो गया। यहाँ तो खैर खाइए सिर्फ, लेकिन वैसे अगर आप बिस्तरे बैठे हुए हैं कंबल ओढ़ करके, बड़े कोजी कंफर्टेबल होकर के, तो भी आप chanting नहीं कर पाएंगे। अगर आप पोस्चर बहुत लेजी है सो ऐसे पोस्चर में भी आप chanting ठीक से नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए बहुत रिलैक्स पोस्चर है, सोफे बैठे हुए हैं, लेट करके chanting कर रहे हैं, तो भी आप ठीक से chanting नहीं कर पाएंगे। या फिर चलते फिरते chanting कर रहे हैं, यहाँ वहाँ ताक रहे हैं, देख रहे हैं, ये कोई पोस्चर तो है, ये कोई पोस्चर नहीं है वास्तव में chanting करने का। तो चलते फिरते करना है, इसको बोलते हैं radar chanting. So you are looking here there everywhere, तो उसकी वजह से भी आपका ध्यान chanting में नहीं लगेगा। आइडियली हमको बैठना चाहिए क्रॉस लेग्ड, सीधे को बैठना चाहिए, ना ऐसे ना ऐसे, ना कॉनकेव ना कॉन्वेक्स, दोनों ही नहीं, सीधे बैठना चाहिए पोस्चर। और जब आप ऐसे पोस्चर में बैठते हैं ना, आपको एक्चुअली फील आता है that yes I am going to do something very serious, मैं कुछ बहुत ही गंभीर करने वाला हूं। तो इसीलिए अगर आप ऐसे बैठते हैं आलती पालती मार करके, that is the best. लेकिन अगर आपके घुटनों की ग्रीस सब खत्म हो चुकी है तो आप कुर्सी पे बैठ जाइए, लेकिन सीधे होके बैठिए। अगर थक जाते हैं okay, in, in between you can relax a little bit, but posture जितना आप अच्छा रखेंगे that's very very important. So wrong posture is also one more reason कि आप chanting ठीक से क्यों नहीं कर पाते। होता क्या ना, भगवान ने हालांकि नाम जो दिया है बहुत ही आसान तरीका है। Chanting Hare Krishna is easy, but chanting Hare Krishna is not cheap. पांचवा कारण है रॉन्ग एटीट्यूड। आप जो chanting करते हैं ना, chanting करते वक्त आप सोचें कि ना मजा आना चाहिए, chanting करूंगा ना मजा आएगा। ये बता रहे थे ये तो मिश्री से भी ज्यादा मीठा है प्रभु का नाम, Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। मजा नहीं आ रहा यार, मजा नहीं आ रहा मेरे को। Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे राम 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 हरे हरे, ये मजा नहीं आ रहा, मजा नहीं आ रहा। अब ये एटीट्यूड ही रॉन्ग है। सो रॉन्ग एटीट्यूड की वजह से भी आप chanting ध्यान से नहीं कर पाती हैं और you struggle, क्योंकि इसमें अभी तुरंत रस नहीं आ रहा, रस नहीं आ रहा। अरे बाबा, right attitude is service attitude. नाम के प्रति जितना ज्यादा आपका सर्विस एटीट्यूड होगा, then the holy name reciprocates seeing the good attitude of the chanter. So अगर रॉन्ग एटीट्यूड है, then again you are going to struggle in chanting. साथ ही कभी कभी ना एक साधक की पेशेंस भी खराब हो रही होती है, ये chanting कर रहा हूं यार, कब कब कुछ होगा, कब रोंगटे खड़े होंगे, कब तो ये पेशेंस ना होना is also part of wrong attitude. साथ ही लोगों को लगता है कि ना नाम लेंगे तो नाम लेके सब हो जाएगा, लेकिन ना नाम के बारे में जितना पढ़ेंगे ना उतना ज्यादा हमारा नाम को लेकर एटीट्यूड ठीक होगा। How much glorious is the holy name that we come to know when we come to know about the holy name. और नाम को लेकर के इतनी सुंदर सुंदर किताबें इस्कॉन के अंदर, माय गॉड। सच्चिनंदन स्वामी महाराज एक बहुत ही महान भक्त हैं, शुद्ध भक्त हैं, उन्होंने चार बुक्स लिखी हैं हरि नाम के ऊपर, nectarian ocean of the holy name, साथ ही नाम रहस्य, broken names and recently living names, awesome books on holy name. साथ ही आप पढ़ सकते हैं जपा बाय भूरिजन प्रभु जी, साथ ही आप पढ़ सकते हैं जपा मेडिटेशंस बाय धनुर्धर स्वामी महाराज, साथ ही आप पढ़ सकते हैं चैंट बाय शिवराम स्वामी महाराज। और इसके अलावा हमारे आचार्यों ने भी हरिनाम चिंतामणि एंड भजन रहस्य by Srila Bhakti Vinod Thakur, amazing awesome books. और तो और lastly and very importantly Namamrit by his divine grace Srila Prabhupada. जितनी ज्यादा आप बुक्स पढ़ेंगे नाम के बारे में उतना ज्यादा आपका एटीट्यूड ठीक होगा इन chanting Hare Krishna. छठा कारण है why we struggle in chanting Hare Krishna is wrong food. यदि आप सात्विक प्रसादम पाते हैं तो उससे आपका मन सात्विक होता है और सात्विक मन जो है वो chanting के लिए ज्यादा फेवरेबल है। तो इससे आपको कैसा खाना है, अटरम पटरम चटरम, मसालेदार चटकारेदार, ऐसी चीजें खाते हैं आप, जंक फूड ज्यादा खाते हैं आप। सो, इसलिए हम क्या अन्न खाते हैं that's also very very important. So wrong food is also one more reason why do we struggle in chanting Hare Krishna. सातवां कारण है, seventh reason is wrong pronunciation. Chanting करते वक्त रगड़ा मार chanting करना, Hare Krishna Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna. Sir pronunciation, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. कभी कभी फास्ट chanting के चक्कर में ना उसमें हम शब्दों को खा जाते हैं, Hare Krishna राम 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 हरे हरे, Hare Krishna राम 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 राम, खा गए बीच में से, तो पूरा महामंत्र बोला ही नहीं। तो क्योंकि हम महामंत्र को पूरी तरह से नहीं बोल रहे हैं इसीलिए भी नाम लेने में हमको struggle होता है। So more we become conscious in pronunciation as well, कि भगवान का नाम ये सोलह अक्षर जो है उनको क्लियरली मैं सुनूं, even though I may be chanting fast but not to the extent कि उसमें अक्षर ही गायब हो जाए ना, नाम बना रहना चाहिए बाबा, पूरे सोलह अक्षर बोलने हैं उसके अंदर, नाम के अंदर। तो इसीलिए महामंत्र सोलह अक्षर का है, इसको अच्छे से बोलना चाहिए, क्लियर प्रोनाउंसिएशन, उससे अटेंटिवनेस भी बढ़ती है। So these are the seven wrong things which we are doing जिसकी वजह से हमें जपा में struggle होता है। पहला है रॉन्ग संस्कार, दूसरा है रॉन्ग एसोसिएशन, तीसरा है रॉन्ग टाइम, चौथा है रॉन्ग पोस्चर, पांचवा है रॉन्ग एटीट्यूड, छठा है रॉन्ग फूड और सातवां है रॉन्ग प्रोनाउंसिएशन। तो ये सात रॉन्ग अगर आप ठीक कर लेंगे, वेल, आपकी chanting में निश्चित रूप से सब्सटैंशियल सुधार होगा। So wishing you all the very best in conquering the struggles in chanting Hare Krishna. And by that chanting of Hare Krishna, you can conquer all the struggles of life. Hare Krishna.